दोस्तों, होंगी इच्छाएं पूर्ण नव वर्ष में, आप भी जीतने की चाह रखना। ग्रहों का सहयोग मिल रहा है, आप भी अपने प्रयासों में कोई कमी ना करना। नमस्कार दोस्तों, मैं एस्ट्रोलॉजर राजेश कालिया हार्दिक स्वागत करता हूं आपका अपने YouTube channel Akshitastro Master में। मेरे Kark राशि वाले दोस्तों, कैसे हो? दोस्तों, जिस वर्ष गुरुदेव राशि के एकादश भाव पर संचार करते हैं, उस वर्ष को यादगार वर्ष बना देते हैं। उस वर्ष में जीवन के सभी महत्वपूर्ण कार्य संपन्न होते हैं। वह समय इच्छाओं को पूर्ण करने के अनुकूल अवसर प्रदान करता है। हर कार्य में सफलता मिलती है। बच्चों से लेकर बड़े बुजुर्गों तक सभी को गुरु प्रसन्न कर देते हैं। इसलिए चिंता मुक्त हो जाएं। वर्ष 2024 में गुरुदेव आपकी राशि के एकादश भाव में प्रवेश करने जा रहे हैं। तेरह वर्ष के बाद गुरु का आपकी राशि के एकादश भाव पर संचार तीनों बलों, भाग्य, बुद्धि और बाहुबल प्रदान करेगा। गुरुदेव का मिलेगा जब साथ, तब नहीं रहेगी चिंता और गम की कोई बात। गुरु के शुभ गोचर के आगे शनि का अष्टम डेया भी कमजोर पड़ जाएगा, जो आपका कुछ नहीं बिगाड़ पाएगा। इसलिए गुरुदेव के नाम पर एक लाइक तो बनता है। मैं बिना कोई आलतू फालतू बात किए बगैर सीधी, स्पष्ट और सटीक बात करने में अधिक विश्वास रखता हूँ। वीडियो में विस्तार से सभी विषयों पर चर्चा करेंगे, इसलिए वीडियो बहुत महत्वपूर्ण रहने वाली है। वीडियो के अंत तक बने रहें। दोस्तों, नव वर्ष में प्रवेश करते समय की ग्रह गोचरीय स्थिति आपके सामने है। नव वर्ष में प्रवेश करते समय छोटी अवधि में संचार करने वाले ग्रहों सूर्य, मंगल, शुक्र और बुध की स्थिति भी काफी उत्तम बनी हुई है। नव वर्ष में प्रवेश करते समय दोनों आक्रामक, क्रोधी, क्रूर और लड़ाकू ग्रहों सूर्य और मंगल का छठे भाव शत्रु स्थान पर संचार शत्रुओं से छुटकारा दिलाने का वायदा कर रहा है। शत्रु आपके नियंत्रण में बने रहेंगे। आपके रोब और रुतबे में वृद्धि के साथ साथ यश, पद, प्रतिष्ठा के, के प्रबल योग बनेंगे। पंचम भाव पर शुभ प्रभाव शुक्र और बुध का संचार विद्यार्थियों, प्रेमियों, संतान क्षेत्र और निवेश कार्यों से जुड़े दोस्तों को प्रसन्न कर देगा। विद्यार्थियों और प्रेमियों के लिए नव वर्ष उम्मीद की एक नई किरण लेकर आ रहा है। शनि ने पंचम भाव पर दृष्टि डालकर शिक्षा, प्रेम संबंधों और संतान क्षेत्र से संबंधित परेशान करने में कोई कसर नहीं छोड़ी है। नव वर्ष में पंचम भाव पर शुभ प्रभाव इन परेशानियों से छुटकारा दिलाएगा। एक मई से पंचम भाव पर गुरु की शुभ दृष्टि भी पड़नी शुरू हो जाएगी, जो शनि की कुदृष्टि की काफी हद तक भरपाई कर देगी तथा विद्यार्थियों और प्रेमियों को मौज करा देगी। संतान से संबंधित सुखों में वृद्धि होगी। पिछले वर्षों की तुलना में नव वर्ष 2024 Kark वालों के लिए अत्यधिक महत्वपूर्ण और लाभप्रद रहने वाला है। अधूरे पड़े कार्य पूर्ण होंगे। पूरे वर्ष केतु का पराक्रम भाव पर संचार आपके पराक्रम में वृद्धि करेगा। केतु के भी मंगल समान फल देखने को मिलते हैं। पराक्रम भाव पर जैसे मंगल साहसी और पराक्रमी बनाता है, ऐसे ही केतु पूरे वर्ष आपके साहस, पराक्रम और आत्मविश्वास को बुलंद बनाए रखेगा। नववर्ष की शुरुआत से ही आपका अपने प्रति विश्वास, उच्च मनोबल और बुलंद हौसले इस वर्ष कुछ नया करने और जोखिम लेने के उद्देश्य से बहुत उपयोगी साबित होंगे। पूरे वर्ष आपके हौसले बुलंद बने रहेंगे। शनि का अष्टम डया आत्मविश्वास और मान सम्मान में कमी करने का कार्य करता है, लेकिन अन्य ग्रहों की शुभता इस कमी की भरपाई करेगी। आत्मविश्वास मजबूत देखने को मिलेगा, कार्य क्षमता में वृद्धि होगी, स्टेमिना गजब का देखने को मिलेगा। ऊपर से गुरु का एकादश भाव पर संचार तथा केतु पर दृष्टि सोने पर सुहागे जैसा कार्य करेगी। एक मई तक गुरु कर्म भाव पर संचार करेगा तथा धन, सुख और शत्रु स्थान पर दृष्टि डालेगा। कर्म भाव पर भी गुरु का संचार धन में वृद्धि करता है, परंतु यह धन फोकट में नहीं मिलता है। इस भाव पर गुरु बौद्धिक योग्यता, ज्ञान, कौशल, सूझबूझ, संघर्ष और प्रयासों के बाद ही धन प्रदान करता है। इसलिए अप्रैल माह तक कर्म किए बगैर फल की इच्छा ना करें। बौद्धिक क्षेत्रों से जुड़े दोस्तों को गुरु की इस स्थिति का विशेष रूप से लाभ मिलेगा। एक मई के बाद धन के संबंध में परिस्थितियां अत्यधिक अनुकूल होती दिखाई देंगी। विभिन्न स्रोतों से धन लाभ के योग बनेंगे। इस दिन वह समय आ जाएगा जब गुरुदेव राशि परिवर्तन कर एकादश भाव में प्रवेश कर जाएंगे। इस भाव पर गुरु के बेहतरीन परिणाम देखने को मिलते हैं। एकादश भाव कुंडली का महत्वपूर्ण भाव है। इस भाव से हमारी डिजायर, गेन, सक्सेस, प्रॉफिट और इनकम आदि का विचार किया जाता है। इसलिए इस भाव को आय और लाभ भाव के नाम से भी जाना जाता है। आपकी राशि के लिए गुरु भाग्य भाव के स्वामी भी है, इसलिए गुरु का लाभ भाव पर संचार और अधिक महत्वपूर्ण, भाग्यवर्धक और लाभप्रद बन गया है। आपकी बौद्धिक योग्यता, ज्ञान और मेहनत के साथ साथ भाग्य के सुख एवं सहयोग से भी आय और लाभ की स्थिति मजबूत बनेगी। मेहनत से अधिक ही लाभ मिल जाए तो कोई बड़ी बात नहीं है। आय स्रोतों में वृद्धि होगी। अपने भावी कार्य के साथ साथ आय में वृद्धि के लिए अन्य स्रोतों पर भी विचार करेंगे, मल्टीपल इनकम के योग बनेंगे। गुरु का लाभ पर संचार Kark वालों के लिए गेम चेंजर साबित होगा। मित्रों के माध्यम से लाभ के योग बनेंगे, नए मित्र बनेंगे तथा पुराने मित्र भी सहयोग करने के लिए तत्पर रहेंगे। मित्रों के माध्यम से तो क्या शत्रु भी लाभ देकर जाएंगे, क्योंकि आपकी राशि के लिए गुरु छठे भाव शत्रु भाव का स्वामी भी है। इसलिए गुरु का छठे भाव के स्वामी के रूप में लाभ भाव पर संचार शत्रुओं के माध्यम से भी लाभ को दिखा रहा है। कोर्ट कचहरी से संबंधित मामलों से गुजरे दोस्तों को भी गुरु की स्थिति का लाभ मिलेगा। ननिहाल पक्ष के माध्यम से भी लाभ के योग बनेंगे, उनके माध्यम से अधूरे पड़े कार्य पूर्ण होंगे। वैसे भी आपकी राशि Kark गुरु की उच्च राशि भी है, इसलिए आप पर गुरु की विशेष कृपया बनी रहती है। पिछले समय से शनि के अष्टम यानी Kark राशि वाले हर किसी को परेशान कर रखा है। घर परिवार में सुख चैन की कमी महसूस हो रही है। विद्यार्थी शिक्षा को लेकर परेशान है तो प्रेमी प्रेम संबंधों को लेकर चिंतित है। जीवन साथी के स्वास्थ्य पर भी नकारात्मक प्रभाव पड़ रहा है। अब गुरु की शुभता हर किसी को प्रसन्नता प्रदान करेगी। विद्यार्थियों के मन में शिक्षा के प्रति रुचि और एकाग्रता बढ़ेगी। विद्यार्थी शिक्षा के क्षेत्र में अच्छा कार्य करेंगे। एक मई के बाद प्रतियोगी परीक्षाओं में सफलता मिलेगी। बुद्धि बल और ज्ञान में वृद्धि का विद्यार्थियों को विशेष रूप से लाभ मिलेगा। वैसे भी लाभ भाव से गुरु की पराक्रम, संतान और दंपत्य भाव पर दृष्टि पड़ेगी। तीनों भाव महत्वपूर्ण भाव है। संतान भाव से संतान के अलावा विद्या, बुद्धि, प्रेम संबंधों और निवेश कार्यों का भी विचार किया जाता है, इसलिए यह दृष्टि हर प्रकार से उत्तम रहेगी। शनि और राहु की दृष्टि के कारणवश प्रेमियों के मध्य पैदा संदेहास्पद स्थितियों को गुरु की दृष्टि दूर करेगी। पुराने गिले शिकवे भी दूर हो जाएंगे। प्रेम संबंधों को मधुर, मजबूत और पक्के रूप से स्थापित करने का कार्य करेगी। एक मई से लेकर पूरे वर्ष तक गुरु की यह स्थिति बनी रहेगी। Kark राशि वाले मेरे वह दोस्त जो संतान क्षेत्र से संबंधित चली आ रही चिंता परेशानी से तनावग्रस्त हैं, संतान कारक गुरु उन्हें भी प्रसन्न कर देगा। एक मई के बाद संतान से संबंधित सुखों में वृद्धि होगी। पिछले समय से चली आ रही चिंता परेशानियों से छुटकारा मिलेगा। एक मई के बाद संतान क्षेत्र से कोई सुखद समाचार प्राप्त हो सकता है। संतान से संबंधित अधूरे पड़े कार्य पूर्ण होंगे। संतान भी सफलता और उन्नति के मार्ग पर अग्रसर होगी। संतान के माध्यम से धन लाभ के योग बनेंगे। नव दंपतियों के लिए गुरु की यह स्थिति किसी वरदान से कम नहीं है। घर परिवार में नन्हे मेहमान का आगमन होगा। इस अवधि में संतान के नाम शुरू किया गया कार्य, व्यापार या निवेश लाभप्रद रहेगा।
Kark राशि वाले वह दोस्त जो निवेश कार्यों से जुड़े हैं, उनके लिए भी नव वर्ष 2024 लाभप्रद रहने वाला है। अष्टम भाव के स्वामी शनि का अष्टम भाव अपने भाव पर संचार और गुरु का लाभ भाव पर संचार तथा दोनों की निवेश भाव पंचम भाव पर दृष्टि अकस्मात से धन लाभ के संकेत दे रही है। शेयर बाजार से जुड़े दोस्तों के लिए भी यह समय काफी उत्तम रहेगा। पुराने समय के ठंडे और मंदे पड़े शेयरों में भी अचानक से तेजी देखने को मिल जाए तो कोई बड़ी बात नहीं है। डूबा हुआ निवेश रिकवर हो सकता है। नव वर्ष में दंपत्य भाव पर गुरु की दृष्टि दंपत्य जीवन में भी सुख, शांति और प्रसन्नता का माहौल बनाएगी। शनि के अष्टम डया के कारणवश जीवन साथी के स्वास्थ्य में महसूस हो रही कमी दूर होगी। अविवाहित विवाह सूत्र में बंधेंगे, बात आगे बढ़ेगी। व्यापारी दोस्तों के लिए भी नव वर्ष व्यापार में विस्तार के अनुकूल अवसर लेकर आ रहा है। वह व्यापारी दोस्त जो कोई नया कार्य व्यापार शुरू करने या पुराने व्यापार में नया निवेश करने का विचार बना रहे हैं तो अप्रैल माह तक अपने विचार को ठंडे बस्ते में ही रहने दें। एक मई के बाद शुरू करना अधिक लाभप्रद रहेगा। गुरुदेव का आशीर्वाद लाभ की प्रबल संभावनाएं पैदा करेगा। नौकरी पेशा दोस्तों के लिए भी गुरु की यह स्थिति अत्यधिक उत्तम है। 2023 करियर के दृष्टिकोण से उत्तम नहीं रहा है, क्योंकि कर्म भाव पर गुरु चंडाल योग और शनि की वक्र दृष्टि ने करियर में काफी उतार चढ़ाव पैदा किया है। अब वर्ष 2024 में करियर में स्थिरता आएगी, उन्नति के प्रबल योग बनेंगे। जैसे जैसे वर्ष व्यतीत होता जाएगा परिस्थितियां अत्यधिक अनुकूल बनती जाएंगी। आर्थिक रूप से कमजोर दोस्तों को भी गुरुदेव प्रसन्न कर देंगे, आर्थिक रूप से संपन्न बनाएंगे, आय और लाभ की स्थिति मजबूत बनेगी। लगातार नीचे की ओर जा रहा आर्थिक ग्राफ भी यू टर्न लेगा तथा ऊपर की ओर चलना शुरू कर देगा। सोशल मीडिया और ऑनलाइन क्षेत्र से जुड़कर रोजगार करने वाले दोस्तों के लिए भी यह वर्ष महत्वपूर्ण रहने वाला है। लंबे समय से अटका रुका और फंसा हुआ धन कम प्रयास करने से आपके हाथों में आ सकता है। केतु का तृतीय भाव पर संचार और गुरु की तृतीय भाव पर दृष्टि communication, publication, advertisement, media, courier, blog, YouTube, Facebook या अन्य कोई ऑनलाइन संबंधित कार्य करने वाले दोस्तों को प्रसन्न कर देगी। आप अपनी बौद्धिक योग्यता, ज्ञान, क्रिएटिविटी, मेहनत और प्रयासों से सोशल मीडिया पर बहुत अच्छा कार्य करेंगे। नेम और फेम में वृद्धि होगी। नव वर्ष में नए मुकाम हासिल करेंगे, इसलिए अपने प्रयासों में कोई कमी ना करना। 30 जून 2024 से लेकर 15 नवंबर 2024 तक शनि अष्टम भाव पर वक्री अवस्था में संचार करेगा, इसलिए खासकर इस समय सतर्क रहें। वाणी और व्यवहार पर उचित ध्यान दें। धन का लेन देन सावधानी पूर्वक करें।
विद्यार्थियों और प्रेमियों को भी इस समय सावधान रहने की आवश्यकता रहेगी। खासकर इस अवधि में समाज में अपने मान सम्मान के प्रति सजग रहें। कार्य क्षेत्र में अपने से वरिष्ठ अधिकारियों और उच्च अधिकारी वर्ग के साथ वाद विवाद से भी बचें। लेकिन गुरु की उत्तम स्थिति शनि की वक्र चाल के अशुभ फलों की काफी हद तक भरपाई कर देगी। खास कोई अशुभ परिणाम देखने को नहीं मिलेंगे। पूरे वर्ष भाग्य पर राहु का संचार अकस्मात से भाग्य को जगाने का कार्य करेगा। लंबी दूरी की यात्रा के योग बनेंगे। अन्य ग्रहों की स्थिति पर एक नजर डालें। ग्रह गोचर के अनुसार मई और जून माह विशेष रूप से लाभप्रद रहने वाले हैं, क्योंकि इस समय लाभ पर गुरु के अलावा सूर्य, बुध और शुक्र भी संचार करेगा। ब्रह्मांड के चार महत्वपूर्ण ग्रहों का लाभ पर संचार हर प्रकार से लाभप्रद रहेगा। किसी भी कार्य में हाथ डालेंगे, लाभ की संभावनाएं प्रबल बनेंगी, विभिन्न प्रकार के लाभ मिलेंगे। बुध का लाभ पर संचार बुद्धि, वाणी और व्यापार के माध्यम से प्रचुर मात्रा में धन लाभ के योग बनाएगा। प्रतापी सूर्यदेव यश, पद, प्रतिष्ठा दिलवाएंगे। प्रेम, प्यार, भोग विलास, लग्जरी लाइफ और भौतिक सुखों के कारक शुक्र का लाभ पर संचार सुखों में वृद्धि करेगा। भौतिक सुखों का विस्तार होगा। प्रेमियों को मौज करा देगा। स्त्री संबंधी सुखों में वृद्धि होगी। गुरुदेव मई माह से लेकर पूरे वर्ष तक लाभ प्रदान करेंगे। कुल मिलाकर Kark वालों के लिए नव वर्ष 2024 खास रहने वाला है, इसलिए जाते जाते गुरुदेव के नाम पर एक लाइक तो बनता है। आपको यह वीडियो कैसी लगी कृपया लाइक, शेयर, कमेंट्स और सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।